सबको नमस्कार और निपटने के लिए दिल्ली में हम लोगों ने लॉकडाउन लगाया है लॉकडाउन लगाने ज़रूरी था ताकि करोना के केसेज में कमी आ सके चेन तूट सके लेकर हम सब लोग जानते हैं कि लॉकडाउन खासकर गरीब लोगों के लिए बहुत बड़ा आर्थिक संक्त पैदा कर देता है। खास कर उन लोगों के लिए जो दिहाड़ी करके रोज कमाते हैं, रोज खाते हैं। ऐसे लोगों के लिए तो अपना घर चलाना मुश्किल हो जाता है। पिछले हफ़ते हम लोगों ने, खास कर मजदूरों के लिए ऐलान किया था, बिमार होते हैं जिनके RT-PCR की रिपोर्ट पॉजिटिव आ रही है, उनको भी अलग से मदद करने की हम लोगों ने ऐलान किया था, उन मजदूरों के लिए, आज हम दो निरने हम लोगों ने लिये हैं, एक तो ये कि जितने दिल्ली में राशन काड़ धारक हैं, लगबग 72 ल लोगों को अगले दो महीने के लिए मुफ्च में राशन दिया जाएगा, इसका मतलब आप ये मत निकालिएगा कि लोगडाउन दो महीने चलेगा, भगवान ना करें जादा दिन चलाना पड़े, भगवान करें कि जल्दी केसिस कम होना चालू हो और जल्दी लोगडाउन खतम हो, लेकिन जो आर्थिक तंगी से गरीब आदमी जूज रहा है उसको मदद करने के लिए, अगले दो महीने के लिए, सरकार ने निरने लिया है कि अगले दो महीने के लिए सब को राशन मुफ्च दिया जाएगा दिली सरकार की तरफ से, और दूसरा निरने ये है कि ज जाम को थोड़े पैसे घर ले जाते थे और उसे से इनका घर चला करता था इन लोगों के घर में कोई बहुत ज़्यादा सेविंग्स भी नहीं होती गरीब लोग होता है पिछले कुछ हफतों से डिली के अंदर लॉकडाउन है जिसके विज़े से इन लोगों की रोजी रोट पे से दे के मदद की थी आज भी हम ये निरने लिया है कि हम दिली सरकार सभी आटो चालोको और टैक्सी चालोको को पांच-पाच हजार रुपे दे कर मदद करेगी ताकि उन लोगों को इस आर्थिक तंगी के दौर में थोड़ी सी मदद मिल सके मैं ये तो नहीं कहूंगा कि उनके सारी जो जितने देली वो कमाते थे वो उससे मदद होगी लेकिन मैं उमीद करता हूँ कि इस आर्थिक तंगी के दौर में उनको मदद मिलेगी तो लगबग पिछली बार भी हम लोगों ने एक लाख चपन हजार ऐसे ड्राइवर्स की मदद की थी उन सब की मदद इस बार भी दिली सरकार करेगी ये बहुत ही कठिन दौर है जिससे हम सब लोग गुजर रहे हैं और खासतोर से ये जो सेकंड वेव आई है ये सेकंड वेव तो बहुत बहुत जादा खतरनाक है हम सब लोग देख रहे हैं कि चारो तरफ कितना दुख है चारो तरफ लोग क इतने बिमार हैं, मेरी सब लोगों से हाथ जोड के विंती है, कि ये समय हमें एक दूसरे की मदद करने का है, ये समय एक अच्छा इंसान बनने का है, सब लोग, चाहे वो किसी भी पार्टी के हों, चाहे इस पार्टी के हों, चाहे बीजेपी के हों, चाहे कॉंग्रिस के हो, चाहे आम अदमी पार्टी के हो, सब लोग आपस में मिलके एक दूसरे की मदद करें, इस वक्त कोई राजनीती नहीं करने, सब मिलके करें, चाहे किसी भी धरम के हो, चाहे किसी भी जात के हो, ये बिमारी तो किसी को नहीं दिखती, चाहे अमीर हो, च में उसकी मदद कर सकते हैं, अगर किसी को कई वर केवल सूचना मिल जाने से काफी मदद मिल जाती है, किसी को ऑक्सीजन दिलवाने में मदद कर सकते हैं, किसी के घर में सब बिमार हो गए, उनको खाना खिलाने में मदद कर सकते हैं, उनके धर पे खाना पहुंचाने में मदद कर सकते हैं इस वक्त ऐसे बहुत लोगों के जिनकी रोजी रोटी नहीं चल रही होगे गरीब लोग हैं उनको आर्थिक मदद कर सकते हैं ताकि उनका घर चल सके तरह तरह से आप लोगों के मदद कर सकते हैं मेरी सब लोगों से अपील है हाज जोड के अपील है कि सब की मदद कीजिए एक दूसरे की मदद कीजिए बहुत पुनने लगेगा और तभी देश की तरक्की होगी और अगर हम सब मिलके इस से लड़ेंगे तो मुझे पूरी उमीद है कि बहुत जल्द हम करोना से जीत पालेंगे नमस्कार